Hello dosto, मैं हूं अभिषेक और GTU Daily Tech के इस नए एपिसोड में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज हमारे पास बहुत ही बढ़िया खबरें हैं आप लोगों के लिए और इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, मैं इतना ज़रूर कहना चाहूँगा कि हम लोग धीरे धीरे वन मिलियन सब्सक्राइबर की तरफ बढ़ रहे हैं और ऐसे में आप लोगों का सपोर्ट हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जितने भी फैमिली मेंबर्स रोज़ Tech News देखते हैं, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो ताकि हमारी फैमिली में आप जुड़ जाओ। और वन मिलियन जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा तो एक गिव अवे भी आने वाला है, उसमें बहुत सारे फोन्स और बहुत सारे गैजेट्स आपको मिलने वाले हैं। तो ऐसे में अगर आप जीटीयू फैमिली का पार्ट रहोगे तो डेफिनेटली वो गिव अवे के अंदर भी आप जीत सकते हो। बाकी आपकी मर्जी, वीडियो को लाइक जरूर करना और बाकी तो जो आपको ठीक लगे वैसे आप कर सकते हो। तो बात करते हैं यहाँ पे पहली न्यूज़ की और उससे पहले हम बात करेंगे Tech Poll के बारे में। Tech Poll मैंने पूछा था कि भाई यहाँ पे जो नया Zenfone 7 आने वाला है उसकी जो लीक्ड इमेजेस आई हैं उसको देख के कैसा लगा आपको, डिज़ाइन अच्छा लगा बुरा लगा। तो यहाँ पे ज़्यादातर लोग कह रहे हैं कि भाई डिज़ाइन हमें अच्छा लगा है, 69% फेवर में है और यहाँ पे 31% कह रहे हैं कि भाई कुछ नया नहीं है यहाँ पे। और सच बात है, 31% सही है और 69% भी कोई बुरे नहीं है। मतलब I would say कि उनको भी लगता है कि फ़ोन तो अच्छा लग रहा है लेकिन डेफिनेटली नया डिज़ाइन नहीं है। अब बात करते हैं मोटोरोला के नए फ़ोन के बारे में, जो है पहली खबर, मोटो जी नाइन इंडिया में लॉन्च हो गया है। साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये का ये फ़ोन 48 मेगापिक्सल का कैमरा के साथ आता है, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, इसमें आपको स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिल जाता है, सब कुछ ठीक है। फ़ोन की लुक एंड फील भी मुझे लगता है कि चलो ठीक है चल जाएगा, लेकिन जो प्राइस है वो प्रोसेसर के हिसाब से सही नहीं है। स्नैपड्रैगन 662, 665 से भी थोड़ा कम, ऑलमोस्ट सेम प्रोसेसर है समझ लो, बस नाम दो अलग दिए हुए हैं, 662 and 665 are almost same in terms of performing power, लेकिन फिर भी यहाँ पे प्राइस जो है साढ़े ग्यारह हज़ार है। तो सभी फोन महंगे चल रहे हैं, ये भी फोन थोड़ा महंगा लॉन्च हुआ है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि साढ़े ग्यारह हज़ार रुपये में एक ऐसा फोन आपको लेना चाहिए जो कि स्नैपड्रैगन 662 के साथ आए। मतलब मज़ा नहीं आया। मोटोरोला मुझे लगता था कि I was expecting better from Motorola. Moto G Fusion Plus के बाद मुझे लगता था कि ये लोग थोड़ा ध्यान देंगे जी सीरीज़ के ऊपर और अच्छे प्रोसेसर के साथ फ़ोन लॉन्च करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। बाकी इस फोन की अनबॉक्सिंग करेंगे तो आपको बताएंगे, हमारे पास बॉक्स तो अभी तक आया नहीं है, आएगा तो देखेंगे। अब बात करते हैं अगली खबर के बारे में, वो है Realme 7। Realme 7 की कुछ लीक्ड इमेजेस हैं, स्पेसिफिकेशंस हैं, उनको देखते हुए लग रहा है कि भाई 6.5 इंच का एफ एच डी डिस्प्ले मिलेगा, 5000 एम एच की बैटरी मिलेगी, 30 वाट की चार्जिंग मिल जाएगी और मीडियाटेक का जी नाइन्टी टी नहीं जी नाइन्टी फाइव प्रोसेसर जो है आ सकता है इस फोन में। तो नया प्रोसेसर होगा, थोड़ा सा बेहतर होगा, जी नाइन्टी टी का ही दूसरा वर्जन होगा, थोड़ा सा हायर क्लॉक वर्जन होगा, लेकिन फिर भी ठीक है, it is still better. G ninety T के साथ रियलमी 6 आया था तो Realme 7 में अगर जी नाइन्टी फाइव आता है तो A good thumbs up to Realme। अब बात करते हैं अगली खबर के बारे में, और वो है Xiaomi की तरफ से। Xiaomi का नया TV Mi TV Horizon edition जो है लॉन्च होने वाला है 7 सितंबर को। दिवाली से पहले लॉन्च होगा ये टीवी, और ये समझ लो थोड़ा सा प्रीमियम टीवी हो सकता है। पहली बार Xiaomi का पहला टीवी आपको मिल सकता है OLED display के साथ। जी हाँ, OLED display के साथ ये आएगा। बेजल लेस डिजाइन होगा, साइड के बेजल बहुत ही थिन होंगे, ऊपर का बेजल भी थिन होगा और बॉटम का बेजल भी काफी थिन हो सकता है। तो एक नई डिजाइन के साथ एक प्रीमियम टीवी Xiaomi launch करने वाला है। देखते हैं किस प्राइस पॉइंट पर लॉन्च होता है। हालांकि इसकी प्राइस कम ही रहेगी सोनी और सैमसंग से। अब बात करते हैं अगली खबर के बारे में, वो है पोको की तरफ से। अब पोको की तरफ से हम लोग वेट कर रहे हैं पोको C3 आ जाएगा, जो कि Redmi 9C का रीब्रांडेड वर्जन हो सकता है, लेकिन यहाँ पे ये एक और डिवाइस पे काम कर रहे हैं जिसका नाम है Poco X3। अब Poco X3 के बारे में इंफॉर्मेशन आई है कि इसमें 64 मेगापिक्सल का कैमरा होगा। इसकी एक फोटो भी आई है बैक पैनल की कि कैसा दिखेगा बैक पैनल, और साथ साथ पाँच हज़ार एम एच की बैटरी भी है, 33 वॉट की चार्जिंग भी है इसमें। और the take गाय ने इसके बारे में ट्वीट किया था, तो मुझे लगता है Poco X3 और भी जल्दी आएगा और पोको C3 भी आने ही वाला है। तो ऐसे में पोको की तरफ से भी और फोन्स मिलेंगे। X3 I am more excited for. अब बात करते हैं अगली खबर जो कि नार्जो के बारे में। नार्जो अब सब ब्रांड हो, हो चुका है, रियलमी का अलग से ब्रांड हो चुका है। तो नार्जो एक तरह से नार्जो और पोको लड़ेंगे और रेडमी और रियलमी लड़ेंगे, तो इस तरह से इनकी स्ट्रैटेजी है। तो नार्जो का Narzo 20 जो है एक बजट प्रोसेसर के साथ लॉन्च होने वाला है, ऐसा कहा जा रहा है। हालांकि Narzo 20 आई होप कि उसमें Narzo 10 वाले इश्यूज ना आए और अच्छा फ़ोन लॉन्च करे फाइनली ये, लेकिन देखते हैं क्या होता है। सब बजट फ़ोन है। आजकल क्या हो रहा है, सेम सेम प्रोसेसर उठा के, सेम सेम डिज़ाइन उठा के मल्टीपल फ़ोन लॉन्च करें कंपनीज। एक्चुअली में उन सब फ़ोन्स में से कौन सा सिलेक्ट करें बिल्कुल भी पसंद नहीं आता है, क्योंकि सारे फ़ोन ऑलमोस्ट सेम जैसे होते हैं। तो ऐसे में कंफ्यूज होके आप उनमें से कोई एक मत ले लेना। अगर कोई अच्छा लगे फ़ोन वैल्यू फॉर मनी के हिसाब से तभी उसको लेना, अदरवाइज अपने आप को रोक के रखो। अभी बहुत सारे फ़ोन आने वाले हैं सितंबर में। अब बात करते हैं अगली खबर के बारे में। सैमसंग ने कमाल फीचर लॉन्च कर दिया है जिसके थ्रू आप सैमसंग का फ़ोन ढूंढ सकते हैं अगर वो स्विच ऑफ भी है तब भी। जी हाँ, सैमसंग का फ़ोन स्विच ऑफ होगा तब भी आप सैमसंग का फ़ोन ढूंढ पाएंगे उनके फाइंड माई मोबाइल फीचर के साथ। इसके लिए एक ओटी अपडेट वो लोग पुश कर रहे हैं जो कि सैमसंग के अलग-अलग फ़ोन्स में आने वाला है। ये बेसिकली कैसे काम करता है, इसमें और गैलेक्सी के डिवाइसेस यानी कि सैमसंग के बाकी और फ़ोन्स कहीं ना कहीं आपको हेल्प करते हैं उन पर्टिकुलर डिवाइसेस को या अपने फ़ोन को ढूंढने में जो कि कहीं आसपास ही है लेकिन आपको मिल नहीं रहा है। तो ऐसे में उसकी लोकेशन जो है इनक्रिप्ट होकर सेव होती है और दूसरे डिवाइस पे उसकी लोकेशन आपको पता चल जाएगी। फिर उस लोकेशन पे आप जाके देख सकते हो, अगर आपको फ़ोन मिल जाए तो मिल जाए और नहीं मिले तो बस भगवान मालिक। क्या होता है, खोए हुए फ़ोन कभी नहीं मिलते। खोए हुए फ़ोन ना तो पुलिस ढूंढती है ना ही वो फाइंड माई मोबाइल से मिलते हैं, और छीने गए फ़ोन तो बेच दिए जाते हैं। तो ऐसे में अगर फ़ोन खो जाए तो समझ लीजिए कि वो आपके साथ हो चुका है जो होना था, और उसके बाद चांसेस थोड़े कम रहते हैं। लेकिन फिर भी ये इस तरह के फीचर उम्मीद जगाते हैं, फ्यूचर में ऐसी टेक्नोलॉजी आएगी जिसके थ्रू बाकी फ़ोन्स मिलके आपके फ़ोन को ढूंढने की कोशिश करेंगे। हालांकि सिर्फ सैमसंग के फ़ोन्स मिलके ही सैमसंग का फ़ोन ढूंढ सकते हैं। मुझे लगता है ये तो यूनिवर्सल होना चाहिए। अगर आपको भी ऐसा लगता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना कि आपका क्या ओपिनियन है। तो फिलहाल इसमें इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया, जय हिंद, वंदे मातरम। इस तरह की और न्यूज़ के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वन मिलियन फैमिली के अंदर जुड़ जाइए, जो कि बहुत जल्द वन मिलियन मार्क को रीच करने वाली है। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, टेक केयर।